तो आज हम बनाने वाले हैं बड़े ही मज़ेदार से और सिंपल से pulao की recipe जिसका स्वाद आप भूले नहीं भुलाएंगे। Then hello and अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. तो आज की जो pulao होने वाली है ना वो इतनी मज़ेदार सी होने वाली है और एकदम वन पॉट recipe जो बोलते हैं ना वो है। तो बनाने में आसान, खाने में बहुत मज़ेदार। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहेंगे और वीडियो पसंद आएगी like करेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जी सबसे पहले ना हम चावलों को सोक कर लेंगे। तो इसे मैंने वॉश करके सोक कर लिया था एक घंटे के लिए और उसके बाद अच्छे से पहले धो लिया था, उसके बाद सोक किया था, ठीक है। तो अभी हमने ना इसे छन्नी में छान देना है ताकि जो भी पानी वगैरह हो ना वो हमारे नीचे बोल में इस तरह से जमा हो जाए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, अभी इसे फ़िलहाल साइड पे रखते हैं। उसके बाद हमने इस pulao के लिए ना एक बड़े ही मज़ेदार सा मसाला बनाना है। तो यहाँ पर मैंने धनिया लिया है वन टेबल स्पून और यहाँ पर मैंने ज़ीरा लिया है हाफ टेबल स्पून, एक स्टार अनीज़ लेंगे, आधा जायफल लिया है मैंने, दो बड़ी इलायची ली है मैंने और यहाँ पर मैंने एक आधा फूल जावित्रा के जावित्री का लिया है, चार इंच का टुकड़ा दालचीनी लिया है, चार से पाँच छोटी इलायची, वन टीस्पून पेपरकॉर्न और यहाँ पर मैंने आठ से दस क्लोव्स ले लिए, ठीक है। सारी चीज़ों को हल्का से खुशबू आने तक और हल्का सा कलर आने तक रोस्ट करना है। ये देखिए ये हो गया। गैस को बंद कर लिया है और इसे पूरी तरह से देखिए हमने ठंडा करके ग्राइंड करके एक बिल्कुल फाइन सा पाउडर बना लेना है। ये देखिए कुछ इस तरह से ये मसाला भी रेडी है, साइड पे करते हैं। अब यहाँ पर चलिए pulao banana स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिया है लगभग थ्री टेबल स्पून ऑयल। आप चाहे तो घी में भी बना सकते हैं, लेकिन ऑयल में बनाने से थोड़ा लाइट होगा। उसके बाद तेज़पात डाला और यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के अनियन को मैंने थिन स्लाइस करके ले लिया था और इसे फ्राई करेंगे हल्का सा लाइट पिंक कलर आने तक, ठीक है। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। ये देखिए ये इस तरह का कलर हमें चाहिए अनियन के ऊपर, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा बस पिंक कलर आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पर डालना है one tablespoon ginger garlic paste. इसे भी इसका कच्चापन दूर होने तक थोड़ा सा भून लेंगे। और ये देखिए ये हो गया ना। अब ऐड करेंगे chicken, 600 ग्राम मैंने लिया है और इसे अच्छे से भून लेंगे, पका लेंगे जब तक कि ये chicken का कलर चेंज नहीं हो जाता। कलर देखिए ये chicken का चेंज हो चुका है। अब इसमें हमने ऐड करना है ग्रीन चिलीज़ का पेस्ट टू टेबल स्पून। लाल मिर्चों का कोई काम नहीं है, इसलिए मैं सिर्फ ग्रीन चिलीज़ ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून। उसके बाद जो मसाला हमने बनाया था वो ऐड कर देंगे। एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसी तरह से हमने chicken को और मसालों को फ्राई कर लेना है। ये देखिए ये हो गया। अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। पानी को मैंने पहले से ही बॉईल करके रखा था और वही पानी मैं ऐड कर रही हूँ। लगभग साढ़े चार कप, ढाई कप मेरे चावल थे तो मैंने यहाँ पर साढ़े चार कप पानी ऐड किया है। आप अपने चावल के हिसाब से ही पानी ऐड करेंगे। हर एक चावल अलग-अलग टाइम लेता है, अलग-अलग पानी लेता है, तो आप अपने हिसाब से देखकर ही डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया। ऐड करेंगे सॉल्ट और यहाँ पर मैंने हाफ कप दही को अच्छे से फेंट के स्मूथ कर लिया था, वो मैंने ऐड किया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर देखिए लिड लगा करके हमने इसे पकने देना है जब तक कि chicken हमारा थोड़ा सा पक नहीं जाता। तो यहाँ पर देखिए लगभग मैंने सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के लिए पकाया था। Chicken देखिए मेरा ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट डन है, ठीक है, पूरी तरह से अभी पका नहीं है। तो यहाँ पर अब हम ऐड कर देंगे ये चावल। चावल मैंने ढाई कप लिया था, मैं आपको पहले बता दूँ। उसके बाद यहाँ पर मैंने आठ से दस ग्रीन चिलीज़ लिया है आ, स्लिट करके, और ये तीखा कम ज़्यादा आप अपने मुताबिक कर सकते हैं, ठीक है। वैसे ये ग्रीन चिलीज़ ना बहुत ज़्यादा तीखी नहीं थी। और यहाँ पर देखिए मैं एक कप दूध और ऐड कर रही हूँ। तो मैंने पानी बोला था ना, आप अपने देख के ही डालेंगे, तो ये मैंने दूध भी ऐड कर दिया। अब इसे पकने देंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं बीच में इसे एक बार लगभग पाँच मिनट के बाद में एक बार चेक कर रही हूँ। तो देखिए अभी भी बहुत सारे पानी है। और यहाँ पर मैंने केवड़ा वाटर ऐड कर दिया है लगभग वन टेबल स्पून के करीब में। अच्छे से मिक्स कर देंगे, वापस से लिड लगा करके पकने देंगे जब तक ये सारा पानी ड्राई नहीं हो जाता और चावल पक नहीं जाते। और लगभग मैंने यहाँ पर इसे पंद्रह से सत्रह मिनट के लिए पकाया था। और यहाँ पर देखिए ये चावल हमारे अच्छे से मतलब पक चुके हैं, देखिए सॉफ्ट हो चुके हैं और यहाँ पर सारा पानी भी ड्राई हो गया है। तो ये हमारा pulao बिल्कुल बनकर रेडी है। तो चलिए सर्व करते हैं। और देखिए कितने खिले खिले और परफेक्ट से हमारा ये pulao बना है। वन पॉट recipe है, बड़ी ही झटपट से बन के मतलब निकल जाता है। तो आप बनाइए, किसी दावत में भी बनाइएगा ना तो बहुत बहुत अमेजिंग लगेगा। सब लोग पूछेंगे रेसिपी, क्योंकि ये बहुत अमेजिंग सा pulao बनता है। तो ज़रूर से ट्राई करेंगे, फिर मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएंगे कि कैसा बना है आप लोगों के घर में, ठीक है। और वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक ज़रूर से करेंगे और सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को और शेयर कर लेंगे अगर आपको लगे किसी के साथ शेयर करना चाहिए तो, और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर से प्रेस कर लेंगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़ and thank you for watching.